Bihar Board से जितने भी छात्र छात्राएं क्लास इलेवेंथ में स्टडी कर रहे हैं, तो जैसा कि आप सभी को पता है कि 25 सितंबर से आपका Half Yearly exam, जिसको आप मासिक परीक्षा या मंथली एग्ज़ाम कह सकते हैं, ठीक है, उनका जो है ना आयोजन किया जा रहा है। आपके स्कूल स्तर पर ये एग्ज़ाम होने जा रहा है और ये जो एग्ज़ाम होने जा रहा है ये Bihar Board के द्वारा जो ना इसका क्वेश्चन पेपर सेट किया गया है, ठीक है। ये बिल्कुल Original Question Paper मैं लेकर हाजिर हो चुका हूँ और अभी के इस वीडियो में इसका पूरा सोल्यूशन बताऊंगा। इसके साथ साथ जो है ना आप कैसे इस क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर पाएंगे समझिए, उसके साथ साथ इनका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का उत्तर आप कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, सभी बातों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। वीडियो खास होने वाली है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिल्कुल फेक नहीं है, सबका क्वेश्चन एक ही पेपर रहेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर Bihar Board सेट करके भेजा, क्योंकि इससे पहले मैंने आपको कई सारे सूचना दिया था जिसमें आपको बताया था कि है ना इस बार Bihar Board क्वेश्चन सेट कर रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं सितंबर लिखा हुआ है, 2023 लिखा हुआ है और यहाँ पर कुछ इस रूप में क्वेश्चन पेपर सेट किया गया है। जैसा कि इससे पहले मैंने आपको एक समझाया था कि है ना इस बार जो ना कोडिंग संख्या होगा, यहाँ आप देख सकते हैं प्रश्न पत्र पर कोडिंग संख्या भी लिखा हुआ है और 1 से 4 पेज तक का ये क्वेश्चन पेपर, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ देखिए और नीचे बढ़ेंगे और ये देखिए यहाँ पर कोई पीटीओ ना टर्नओवर कुछ नहीं लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ तो जितने भी विद्यालय है सभी विद्यालय में एक ही प्रश्न पत्र से एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है, और एक ही क्वेश्चन रहेगा, सेम टू क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। जो मैं आपको ये क्वेश्चन बता रहा हूँ हंड्रेड क्या टू हंड्रेड परसेंट छप कर आएगा ये क्वेश्चन, ठीक है, और यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिला, ठीक है, क्योंकि ये Original Question Paper लेकर मैं हाजिर हो चुका हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कुछ इंट्रक्शन भी दिया हुआ है, इसमें समझते हैं कि क्या इंट्रक्शन दिया है। सबसे पहले आप देखेंगे तो यहाँ पर प्रश्न पत्र में दिया हुआ खंड अ सेक्शन ए, इसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिया, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न दिया हुआ है, ठीक है। और उसके ऊपर में लिखा हुआ प्रत्येक प्रकार के प्रश्नों के अंतर्गत दिए गए निर्देश का अनुरक्षण करें तथा इनके अनुसार उत्तर दें, ठीक है। मतलब तो है जो भी आपको निर्देश दिया है उनके अनुसार जो है ना इसमें उत्तर देना, ठीक है। पहले प्रश्न संख्या 1 से लेकर 30 तक जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिया हुआ है, इनमें से जो है ना 4 ऑप्शन दिया हुआ है, एक प्रश्न के 4 ऑप्शन, जिनमें आपको एक प्रश्न का एक ऑप्शन यानी कि सही आंसर होगा, ठीक है। और इनमें से आपको 25 प्रश्नों का ही जवाब देना है। इसका कहने का मतलब ये हुआ कि 30 में से 20 यानी कि 25 प्रश्नों का उत्तर देना आपको अनिवार्य है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और देखिए इसमें इसी को है ना, इस वीडियो को जो है ना मैं आपको साफ करके मैं आपके बता रहा हूँ, ठीक है। पहला नंबर यहाँ पर क्वेश्चन देख सकते हैं, भौतिकी को माना जाता है, ठीक है। उसको दूसरा नंबर यहाँ पर देख सकते हैं, वैज्ञानिक पद्धति को लागू करने का अंतिम चरण क्या है, उसके बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये वही क्वेश्चन पेपर ये है जो मैंने आपको पहले दिखाया, ठीक है। और यहाँ पर पहला प्रश्न यहाँ आप देख सकते हैं, भौतिकी को माना जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको है ना इंग्लिश मीडियम में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ना ये जो प्रश्न पत्र होगा ये इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में होगा, क्योंकि बिहार बोर्ड जो है ना सेट करके भेज रहा है, ठीक है। तो चलिए पहला प्रश्न का जो जवाब देखते हैं, तो पहला ऑप्शन ये आपके पास है व्युत्पन्न विज्ञान, ठीक है। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है व्यवहारिक विज्ञान, तीसरा ऑप्शन है प्राकृतिक विज्ञान, उसके बाद है चौथा ऑप्शन है समाधान विज्ञान, ठीक है। चार ऑप्शन दिया हुआ है, इनमें से आपको एक जवाब देना। चलिए फटाफट आप लोग जो ना अगर आपको याद है तो बता दीजिए, नहीं याद है तो नोट करते चलिए, ठीक है। तो पहला का आंसर यानी कि प्राकृतिक विज्ञान हो जाएगा, option number A is the right answer, ठीक है। अगला प्रश्न आपके पास है, प्रश्न क्या करता है, वैज्ञानिक पद्धति को लागू करने का अंतिम चरण है, ठीक है। तो जल्दी से बता दीजिए फटाफट इसका सही जवाब क्या होगा मेरे बाबू, ठीक है। और जल्दी से अभी तक इस चैनल को नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है टेलीग्राम में, वहाँ जुड़ जाइए, जिसमें आपको क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करा पाऊँ और हर छोटा बड़ा नोटिफिकेशन जो होता है, बड़ा से बड़ा नोटिफिकेशन जो भी आपका है ना बोर्ड से रिलेटेड नोटिफिकेशन आता है समझिए, उसी ग्रुप में जो है ना सेंड कर दिया जाता है, ताकि जो है ना आपको सबसे पहले सूचना प्राप्त हो, ठीक है। तो चलिए फटाफट जो है ना जुड़ जाइए। अगर वहाँ से नहीं जुड़ पाते हैं तो आप सर्च भी कर लीजिएगा, जो इस चैनल का नाम है point of study S T M, ठीक है। इस तरह से आपको सर्च कीजिएगा तो वहाँ से टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, ठीक है। चलिए हम इसका आंसर देखते हैं और इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर होगा क्या होगा, तो जल्दी से इसका आंसर बता देते हैं। तो इसका आंसर होगा परीक्षा परिणाम का विश्लेषण, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या होगा, तो यहाँ पर option number C analysis of test result हो जाएगा, ठीक है। चलिए काफ़ी शानदार, आगे बढ़ते चला। अगला प्रश्न आपके पास सेट किया गया है, देखिए काफ़ी शानदार क्वेश्चन सेट किया गया है। और इस बार जो क्वेश्चन लिया जा रहा है एक से लेकर तीस ही प्रश्न रहेगा, यानी कि हाफ ईयरली एग्जाम है इसलिए तीस प्रश्न ही रहेगा, ठीक है। चलिए तो <clears throat> कहता है अगला क्वेश्चन, प्रायोगिक भौतिकी के जनक है, ठीक, कौन है जनक समझिए, रदरफोर्ड है, फैराडे है, न्यूटन है, गैलीलियो साहब है, तो कौन है जल्दी से बताइए फटाफट जल्दी से। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि गैलीलियो साहब ने हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते बाबू, अगला प्रश्न आपके पास है, न्यूटन के गति का प्रथम नियम वर्णित करता है, तो किनके द्वारा ये वर्णित करता है, तो जड़त्व के द्वारा, ऊर्जा के द्वारा, कार्य के द्वारा, उसके बाद जो है ना जड़त्व की गति के द्वारा। तो जल्दी से फटाफट जल्दी से बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो चार का आंसर आपका हो जाएगा कौन सा, जल्दी से, तो जी बाबू इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जड़त्व की गति का नियम, मोशन ऑफ इंटीरियर, ठीक है। चलिए तो अगला प्रश्न आपके पास है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव में कि एक्सरे की जो है ना खोज किसने किया था, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर, चार ऑप्शन दिया हुआ, फटाफट जल्दी से जवाब दीजिए, ठीक है। तो पाँच का सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी, यानी कि डी हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, डी हो जाएगा, ठीक है। रोएटजेन हो जाएगा, ठीक है, रोएन रोएट जेन हो जाएगा, ठीक है, रोएट जेन हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपके पास है क्वेश्चन नंबर छः में, निम्नलिखित में सबसे कमजोर बल कौन सा है, जल्दी से बताइए फटाफट। तो पहला ऑप्शन है नाभिकीय बल होगा, दूसरा है गुरुत्वाकर्षण बल होगा, ठीक है, तीसरा है विद्युत चुंबकीय बल होगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो छह का सही जवाब क्या होगा बाबू? तो छह का सही जवाब यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल होगा, option number B the right answer हो सो हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। सात नंबर बढ़ते हैं तो सातवां प्रश्न देखिए, विज्ञान की वह शाखा जो प्राकृतिक एवं प्राकृतिक घटनाओं की व्याख्या करता है क्या कहलाता है, ठीक है। तो ये आपको बताना है, तो भौतिक विज्ञान कहलाता है मेरा बाबू, option number D the right answer, ठीक है। चलिए हम ज़्यादा यानी कि लेट नहीं लेंगे, यानी टाइम नहीं लेंगे, ठीक है, क्योंकि समय बहुत कम है और आपको मैं सारा को सारा देना देना बाकी है, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव जो है ना सब कुछ दूंगा देंगे तो थोड़ा सा नहीं उसमें टाइम लगता है, ठीक है बाबू बनाने में, ठीक है। चलिए भौतिकी राशि वह है जो, ठीक है, तो क्या हो, तो इसका आंसर क्या होगा, तो आठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है ना बी होगा, मापी जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नौ में निम्नलिखित में कौन भौतिक राशि का नाम नहीं है, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा, तो नौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि किलोग्राम हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, इनमें से इकाई की प्रणाली कौन सी है, ठीक है, तो आपको बताएं तो दस का सही आंसर क्या होगा बाबू, ठीक है, तो ये हो जाएगा एफ पी एस यानी कि system, F P S system हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, निम्नलिखित में कौन पूरक इकाई है, ठीक है। तो बाबू जल्दी से बताइए पूरक इकाई कौन है, ठीक है। तो ग्यारह का जो सही आंसर होगा कौन है, ठीक है। तो देखिए द्रव्यमान, उसके बाद समय, ठोस, गति, ठीक है, तो कौन होगा जल्दी से बताइए, ठीक है। तो ग्यारह का सही आंसर ऑप्शन यानी कि ठोस हो जाए, यानी कि सॉलिड एंगल हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपके पास है बारह में कि ठोस कोण की इकाई क्या है, ठीक है। तो बाबू इसका आंसर आपको बताना है, तो ठोस कोण की जो इकाई होता है ना वो आपको ऑप्शन नंबर बी में सही आंसर, ठीक है, स्टेरेडियन हो जाएगा, ठीक है, स्टेरेडियन हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन मूल राशि है, ठीक है। तो पहला जो आपको आंसर दिया हुआ है ये बिल्कुल रॉन्ग है, दूसरा आंसर आपका सही बिल्कुल, ठीक है, लंबाई, द्रव्यमान, उसके बाद जो है ना समय है, ठीक है, बल नहीं होता, ठीक है, बल बिल्कुल नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके पास है क्वेश्चन नंबर चौदह में कि एसआई मात्रक में कितने आधारी मात्रक है, ठीक है, आपको बताना है। तो एसआई मात्रक में मात्र तीन आधारी मात्रक है, इस बात को याद रखना, ठीक है। अगला प्रश्न बाबू, मान मापन मुख्य रूप से एक क्रिया है, ठीक है, तो किसकी क्रिया है, ठीक है, तो पंद्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि सी हो, तुलना करने की, ठीक है, किसकी बाबू, तो तुलना करने की क्रिया, ठीक है। अगला प्रश्न निम्नलिखित में कौन मूल राशि नहीं है, ठीक है, तो मूल राशि कौन नहीं, तो सोलह का सही आंसर आपको बताना है, तो सोलह का सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा बाबू, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाए, यानी कि क्या होगा, बल हो जाए, यानी कि फोर्स हो जाए, ठीक है। अगला है ज्योति तीव्रता का ऐसा मात्रक क्या होता है, ज्योति तीव्रता का ऐसा मात्रक पूछ रहा है आपसे, तो एक कैंडला होता है, इस बात को याद रखना, ठीक है। कई सारे लोग जो है यहाँ पर बताता है, समझिए ये रॉन्ग है, ठीक है, आपने देखा है इसका आंसर जो है यहाँ पर मैंने आपको दिखाया सबसे ऊपर वो आंसर है, लेकिन इसका आंसर कैंडला हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्वनि तरंगों की ध्वनि तरंगों की आवृत्ति को मापा जाता है तो किनके द्वारा मापा जाता है? तो अठारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि हर्ट्ज के द्वारा मापा जाता है, हर्ट्ज में मापा जाता है, इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में किस भौतिक राशि को प्रकाश वर्ष में मापा जाता है? ठीक है, तो देखिए उन्नीस का सही आंसर क्या होगा? तो देखिए दूरी, समझिए दूरी को मापा जाता है, ठीक है। अगला है देखिए M L minus one T के पावर माइनस टू विमान सूत्र होगी, ठीक है, तो किसका विमान सूत्र होगा, ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर यानी कि प्रत्यास्थानता गुणांक का होगा, option number C is right answer, ठीक है। आगे बढ़ते अगला प्रश्न आपके पास है, प्रश्न यह देखिए निम्नलिखित में से किसका मात्रक है, मात्रक है लेकिन बीमा नहीं, ठीक है, तो किसका मात्रक है लेकिन बीमा नहीं, तो इक्कीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि घनत्व हो जाएगा, option number is right answer, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन M L T minus two में नहीं में से निरूपित नहीं किया जाता, ठीक है, तो इसका आंसर जो है आपको बताना है। तो बाईस का आंसर बाबू, इसका आंसर जो है यहाँ पर शायद ए या बी इनमें से कोई हो सकता है, ठीक है, लेकिन इसका आंसर मैं आपको नहीं बता पाऊंगा क्योंकि आपको पच्चीस प्रश्न का ही जवाब देना है, ठीक है, तो इसलिए आपको यहाँ ज़्यादा प्रश्न की संख्या को बढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं है। उतना प्रश्न मैं यहाँ दे चुका हूँ जितना आप है ना इससे ज़्यादा ही दिया हूँ, ठीक है, और उतना आपको जवाब देना ही नहीं है, ठीक है, पच्चीस का ही जवाब देना है, तो इसमें से एक दो क्वेश्चन छूट सकता है, ठीक है। अगर आपको पता होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा, मैं आपको पिन कर दूंगा, आपका कमेंट सबसे ऊपर रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न, न्यूटन की गति के प्रथम नियम को क्या कहा जाता है बाबू, ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, तो तेईस का सही answer option number C इधर राइट आंसर, यानी कि जड़त्व के नियम को न्यूटन के तृतीय नियम कहते हैं, ठीक है, गति के प्रथम नियम कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, गति का सबसे साधारण प्रकार कौन सा है बाबू, तो चौबीस चौदह चौबीस का जो है क्या होगा, चौबीस का आंसर, तो पहला है वृत्तीय गति, दूसरा है सरल रेखीय गति और तीसरा है आवधिक गति, उसके बाद चौथा इनमें से सभी, ठीक है। तो बाबू इसका आंसर यानी कि बी हो जाए, यानी कि कौन हो जाएगा, ठीक है, तो आप जानते हैं कि यहाँ पर सरल रेखीय गति हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं पच्चीस में, पच्चीस का आंसर क्या होगा, तो पच्चीस में वस्तु की प्रारंभिक एवं अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं, तो पच्चीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि विस्थापन कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं छब्बीस में, एक वस्तु सोलह मीटर दूरी चार सेकेंड में तय करती है तो वस्तु की चाल क्या होगी, ठीक है, तो चार मीटर हो जाएगा, क्योंकि आप ऐसे यहाँ आप देखिए सिंपल तरीका, ठीक है, सोलह मीटर दूरी तय करेंगे और चार सेकेंड में तय करेंगे, तो सोलह बटा में चार लिखेंगे, काट देंगे तो चार मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से option number B is the right answer, ठीक है। अगला प्रश्न है, देख सकते हैं सत्ताईस में कौन सा समीकरण वेग एवं समय के समय में संबंध व्यक्त, व्यक्त करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ना आप option number A is the right answer होगा, ठीक है, यानी कि v बराबर u प्लस ए टी हो जाए, ठीक है। औसत वेग को प्राप्त किया जाता है तो किनके द्वारा प्राप्त किया जाता है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है।
ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर क्या होगा बाबू, डी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर उनतीस के बढ़ते हैं और ये आपका सेकेंड लास्ट प्रश्न है, ठीक है, कि उनतीस में है कि त्वरण का सी जी एस से एम के एस मात्रा का अनुपात कितना है, तो एक अनुपात सौ है रेशियो, ठीक है, एक अनुपात सौ रेशियो, ठीक है। अगला प्रश्न आपके पास यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीस में बाबू कि यदि गतिमान वस्तु विराम की स्थिति में आ जाती है तो इसका त्वरण होता है, ठीक है, तो क्या होता है, तो बिल्कुल याद रखना शून्य होता है, क्योंकि गतिमान से क्या आता है, धीमी हो रहा है, ठीक है, विराम अवस्था में आ रहा है तो शून्य होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग तीस प्रश्न देख लिए जिनमें हमको पच्चीस का जवाब देना अनिवार्य है और यही क्वेश्चन आपका Original Question Paper है, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर सब्जेक्टिव की बात किया जाए तो देखिए इसका सब्जेक्टिव का यहाँ आप देख सकते हैं किस रूप में यह क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ से आप सब्जेक्टिव देख सकते हैं, इसका आंसर भी देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप आंसर देख सकते हैं, ठीक है। आंसर कहाँ से देख सकते हैं उसके लिए मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से आप डाउनलोड आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस रूप में इस बार सब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक से लेकर दस प्रश्न दिया हुआ है जिनमें आपको पाँच प्रश्नों का ही जवाब देना है, ठीक है, और इस बात को याद रखना, ठीक है। नीचे बढ़ेंगे और यहाँ आप देखिए नीचे जो है ना कहा जा रहा है कि ग्यारह से पंद्रह प्रश्न दिया हुआ है जिनमें आपको तीन प्रश्नों का जवाब देना अनिवार्य है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आपको यहाँ पर क्वेश्चन पेपर दिखाई है। चलिए मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है, इसका ऑब्जेक्टिव कहाँ से आप देख पाएंगे, सब्जेक्टिव कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं बताने जा रहा हूँ, गौर से समझिएगा ताकि आपको किसी तरह कोई समस्या ना हो। तो सबसे पहले गूगल में आना है, जो इस चैनल का नाम है यहाँ पर Point of study यहाँ पर लिख देना, ठीक है, P O I N T of S T U D Y, ठीक है। जैसे सर्च करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाए। नीचे बढ़ेंगे और यहाँ देखिए point of study dot com लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाए। नीचे बढ़ेंगे और थोड़ा सा नीचे बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए सबका सेक्शन तैयार किया गया है। यहाँ पर सेक्शन में जैसे आप क्लास नाइन के छात्र तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लास टेन के छात्र यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लास इलेवन के छात्र यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लास ट्वेल्व के छात्र यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो सबसे नीचे देखिए अगला, अभी मैंने आपको इलेवन का बताया था, इसके नीचे यहाँ पर जस्ट नीचे सबके नीचे यहाँ पर देखेंगे या ये पोस्ट ऊपर भी आ जाएगा, ठीक है, हो सकता है, ठीक है। तो नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, ठीक है, कक्षा ग्यारहवीं का अर्धवार्षिक परीक्षा 2023 का सभी विषयों का प्रश्न पत्र हुआ वायरल, ठीक है। चाहे आप आर्ट्स के छात्र हैं, साइंस के छात्र हैं, कॉमर्स के छात्र, किसी भी स्ट्रीम से आप स्टडी करें तो यहीं पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। कक्षा ग्यारहवीं अर्धवार्षिक परीक्षा सभी विषयों का प्रश्न पत्र हुआ वायरल वाला ही पोस्ट पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे बढ़ेंगे और यहाँ देखिए सारा जानकारी एक करके दिया गया है। यदि आप परीक्षा नहीं देते तो क्या होता है, कितना परीक्षा में आपको है ना यहाँ पर योगदान निभाना है, सभी के सभी बातों को बताया गया, ठीक है। अगर आप क्लास इलेवेंथ में साइंस लिए हैं, ठीक है, तो देखिए साइंस के स्ट्रीम के लिए छात्र छात्राओं को यहाँ पर अपडेट किया गया है। यहाँ से आप यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर अभी बताया कि फिजिक्स, अगर मैंने आपको फिजिक्स का आंसर बताया, ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक here लिखा हुआ है, इसके सामने सामने क्लिक here पर क्लिक करने के लिए जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह, इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नीचे बढ़ेंगे और यहीं पे देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सब कुछ लेगा, भौतिक का प्रश्न पत्र, उत्तर, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव, यहाँ पर Pdf के द्वारा जो है आप सब डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे बढ़ेंगे और नीचे बढ़ेंगे, देखिए आपके लिए आंसर अपडेट कर दिया गया, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं आपके लिए आंसर अपडेट कर दिया गया, देख सकते हैं साइंस के छात्र छात्राओं के लिए जो है किसका है, ठीक है, तो ये आपका फिजिक्स का आंसर है, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं फिजिक्स का आंसर की है, ठीक है। और नीचे बढ़ेंगे और यहीं देखिए ये आपको तीस आंसर दिया था, तो तीसों का आंसर मैं यहाँ पर दे दिया हूँ। उसी के नीचे बढ़ेंगे और यहीं पर देखिए नीचे बढ़ने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है subjective question paper, यहाँ पर लिखा हुआ है डाउनलोड, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करके है ना सब्जेक्टिव डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसी के नीचे अगर बढ़ेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करके देख सकते हैं। या आप सभी विषयों का प्रश्न पत्र देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे डाउनलोड पर, ठीक है। और उसी के नीचे बढ़ेंगे तो आप जिस विषय का प्रश्न पत्र यहाँ पर देखना चाहते हैं यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी मैंने आपको पूरा का पूरा क्लियर वाइज बता दिया। अगर आप आर्ट्स के छात्र हैं, ठीक है, तो इसी के नीचे अगर जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ आप देखिए आर्ट्स के स्ट्रीम के छात्र छात्राओं के लिए यहाँ पर अपडेट किया गया है, यहाँ आप देख सकते हैं पूरा आर्ट्स के छात्र। उसी के नीचे आएंगे तो कॉमर्स के छात्र छात्राओं का यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस रूप में जो मैं आपको यहाँ पर दिखा दिया कि क्या कैसे आप अपना question paper answer objective subjective download कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इसको बहुत बहुत धन्यवाद। और ग्रुप में जुड़ जाइए और इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ इतना शेयर कर दिए ताकि अगले आपके जो ना जो भी भाई मित्र साथी वगैरह होंगे उनको है ना यह थोड़ा सा फ़ायदा मिल पाए, ठीक है।